नमस्कार साथियों, एक बार फिर से आपका स्वागत है हमारे YouTube channel speed network पर। तो दोस्तों, आज के इस लेटेस्ट वीडियो के अंदर हम बात करने वाले हैं EPS 95 पेंशनरों के लिए आज 1 अप्रैल, आज बहुत बड़ी खुशखबरी निकल कर आ रही है। अगर आप ही एक EPS 95 पेंशनर है तो आपके लिए बेहद ज़रूरी एक खबर है ये। आपका जो इंतज़ार था, आप जो पेंशनर है, पेंशनर को न्याय है जो मिला है। अब मैं आपको इस वीडियो के अंदर पूरी जानकारी बताऊंगा कि अगर आप भी एक EPS 95 पेंशनर है तो आपके लिए बेहद बड़ी खुशखबरी निकल कर आ रही है। आज 1 अप्रैल हो चुका है और 1 अप्रैल से आपको पचहत्तर सौ प्लस डीए आपके खाते में आने की बात कही जा रही है। जी हाँ दोस्तों, अगर आप एक EPS 95 पेंशनर है तो इस वीडियो को आप लाइक करें और चैनल को आप सब्सक्राइब करें ताकि हर दिन आने वाली लेटेस्ट इन्फॉर्मेशन आपको सबसे पहले मिल सके। मैं हमेशा राइट इन्फॉर्मेशन देता हूं आपको। अगर आप भी एक EPS 95 पेंशनर है तो सपोर्ट ज़रूर करें। चलिए दोस्तों, बिना टाइम बर्बाद किए वीडियो को हम कंटिन्यू करते हैं। दोस्तों, EPS 95 पेंशनरों के लिए पेंशन बढ़ोतरी को लेकर के कई सारे धरने प्रदर्शन आंदोलन हुए, लेकिन ये एक पेंशन स्कीम एक ऐसा स्कीम है, मेरी नज़र में इतना बढ़िया स्कीम है कि इससे देखिए बुढ़ापे के अंदर बुढ़ापा अगर आ जाता है किसी के भी, ये वाजिब है कि बुढ़ापा सबके आने वाला है। ये तो बात नहीं जो प्रधानमंत्री बन गया उसके बुढ़ापा नहीं आएगा, जो मुख्यमंत्री बन गया उसके बुढ़ापा नहीं आएगा, मेरे नहीं आएगा, ये तो बात है नहीं, सबके आने वाला है बुढ़ापा। लेकिन बुढ़ापे के अंदर ये स्कीम बेहद ज़रूरी है, बहुत अच्छा स्कीम है। बुढ़ापे में अगर आपको पेंशन पाँच हज़ार रुपये पर मंथ अगर मिले हैं तो आप अपना गुजारा आसानी से कर सकते हैं। आप अपनी चप्पल, जूते, खाने का सामान, बिजली बिल, मकान किराया वगैरह जो भी है आप आसानी से ले सकते हैं। यहाँ तक कि आप अपनी बहन बेटी के लिए और अपने परिवार के लिए भी गुजारा चला सकते हैं अगर आपको मंथली पाँच हज़ार रुपये मिले तो। इसके लिए कमांडर अशोक जी रावत और एनएसी की पूरी टीम और सारे पेंशनर हैं वो इसके लिए लड़ रहे हैं कम से कम पिछले पाँच छः साल से। बोल रहे हैं कि भाई हमें इस पेंशन का हक है, वो हक हमें दीजिए, हमें हमारी पेंशन का जो हक है वो हमें दीजिए। लेकिन इसके ऊपर सरकार और ईपीएफओ बहुत कम ध्यान दे रहा है, क्योंकि इनको लगता है कि इन, इन पेंशनरों को अगर हम पाँच हज़ार रुपये मंथली देंगे या पचहत्तर सौ प्लस डीए मंथली देंगे तो बजट के अंदर बहुत बड़ा लॉस होने वाला है, क्योंकि बजट के अंदर पाँच हज़ार रुपये देंगे तो ये पचहत्तर लाख लोग हैं कम से कम, तो इनको वहाँ का लॉस दिख रहा है। लेकिन अब की बार आने वाले चुनाव में दो हज़ार जो चौबीस में होने वाले चुनाव है, उस चुनाव में पता चल जाएगा कि EPS 95 पेंशनर नाम के भी कुछ बंदे इस थे और इनकी वजह से हमारे इतना लॉस हुआ है।
भाई पाँच चार हज़ार हो तो किसी को पता नहीं चलता है, कुछ भी पता नहीं चलता है। अगर लाख हो तो भी पता नहीं चलता है, लेकिन पैंसठ लाख मतलब एक करोड़ एक करोड़ बहुत होते हैं। जैसे कि राजस्थान में बात करें तो कम से कम डेढ़ दो लाख पेंशनर हैं, डेढ़ दो लाख पेंशनर बहुत होते हैं। और हर जगह, गुजरात में है, महाराष्ट्र में है, सब जगह, ये तो पूरा भारत लेवल की बात है, पूरे भारत में है, सब जगह पर ये पेंशनर है। तो ये अपने अपने भाई अपने अंदर जो गुस्सा है वो तो निकाल, निकालना है ही। तो वो आने वाले चुनाव के टाइम मेरे हिसाब से ये गुस्सा निकलने वाला है। और अब देखिए राजस्थान के अंदर जैसे ही चुनाव पास में आ रहे हैं तो सरकार नई नई योजना निकाल रही है, गैस सिलेंडर पाँच सौ रुपये का कर रही है और जो बाकी अदर का काफ़ी सारे मैंने आज सुबह ही पढ़े कि एक अप्रैल से होने वाला है, ये सब कुछ एक अप्रैल से होने वाला है। वो वो जो मेडिकल सुविधा है उसमें जो आपके पच्चीस लाख रुपए तक नहीं लगने वाला है और महिलाओं के लिए आ, महिलाओं के लिए पचास परसेंट किराया फ्री होगा और ऐसे काफ़ी सारे ऐसे योजना निकाल रहे हैं अब, क्योंकि इनको पता है चुनाव पास में आ रहे हैं। लेकिन अब हमें भी ये बड़ी खुशखबरी मिल सकती है कि एक अप्रैल से, जैसे कि बताया गया मार्च महीने के अंदर आपको पेंशन बढ़ोतरी हो जाएगी। तो इसमें हमें भी ऐसा मुझे आशंका है, जहाँ तक मैंने मेरे को जहाँ तक लगता है नोटिफिकेशन एक्सपर्ट और मीडिया के माध्यम से जो जानकारी मिली है उससे मेरे को ये ऐसा लगता है कि हमें भी पेंशन एक अप्रैल से पचहत्तर सौ प्लस डी ए पर चर्चा होगी और इसमें देने की बात करेंगे। सीबीटी की मीटिंग कल परसों हुई थी और दो चार दिन बाद में और है, तो सीबीटी की मीटिंग से भी निर्णय निकल कर आएगा कि अब इन पेंशनरों को क्या कुछ देना है, कितने रुपए देना है। सीबीटी की मीटिंग के अंदर सबसे बड़ा तय यही हुआ है कि पेंशन इनको पचहत्तर सौ प्लस डी ए दे देंगे। ये तो इतने इतने सात हज़ार रुपये से लेकर के सात हज़ार पाँच सौ रुपये पचहत्तर सौ तक इनका हक है, वो हक इनको देने वाले हैं। मैं हमेशा सही और सटीक जानकारी देता हूं आपको। राय आप अपनी कमेंट बॉक्स में कमेंट करें। मैं एकमात्र ऐसा चैनल है speed network जहां पर हमेशा मैं कमेंट बॉक्स ऑन रखता हूं। मैं देखता हूं हमेशा आप कमेंट करते हैं, मैं पढ़ता हूं। आपकी राय आप कमेंट बॉक्स में करें। मैं हमेशा पेंशनरों के हित में वीडियो बनाता हूं। आप मुझे सपोर्ट ज़रूर करें, वीडियो को लाइक करें और अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो आप चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें। मिलते दोस्तों नए वीडियो के साथ में, तब तक के लिए जय हिंद।